हेलो दोस्तों, कैसे हो आप दोस्तों? आज आपको बताने वाले pf संबंधी एक और बड़ी जानकारी। दोस्तों, अगर आप भी अपना pf का पूरा पैसा निकालना चाहते हो तो दोस्तों उसके अंदर आपको कैसे अपना exit date डालना है, date of exit date kaise update करोगे ताकि आप अपना pf का पूरा पैसा निकाल पाओ, क्योंकि पूरा पैसा निकालने के लिए आपको इस प्रोसेस को करना जरूरी है, ठीक है। कंपनी आपकी exit date डाल के नहीं देगी, ये आपको खुद से ही डालनी होगी। अब कैसे डालते हैं मार्क ऑफ exit date, ताकि आप अपना pf का पैसा 19 नंबर का फॉर्म भर के टेंसी टेंसी नंबर का जो फॉर्म होता है उसको भर के पेंशन का पैसा निकलता है, ठीक है। 19 नंबर का फॉर्म भरोगे तो आपका pf का पैसा निकलेगा, ठीक है, और epf का पैसा निकल जाएगा। और अगर आप टेंसी फॉर्म भरते हो उससे आपका पेंशन का पैसा बचा हुआ निकल जाएगा। ये दोनों पैसा निकलवाने के लिए आपको ये जो फॉर्म है मार्क ऑफ exit, इसको भरना जरूरी होता है। कैसे करना है तो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। बस दोस्तों आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम pf से संबंधित वीडियो डालते हैं जो आपकी पूरी हेल्प करती है। तो चलिए वीडियो के अंदर पूरा प्रोसेस समझा देते हैं आपको। दोस्तों exit date डालने के लिए, मार्क ऑफ exit date डालने के लिए कि आपने काम कब छोड़ा है, कब कब आपने जॉब छोड़ी है, उसको डालने के लिए आपको करना क्या है, मैनेज का जो ऑप्शन आपको यहाँ दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते के साथ ही दोस्तों आपको यहाँ ऑप्शन दिखेगा मार्क ऑफ exit date का, ठीक है ना। तो ये मार्क ऑफ exit का मतलब होता है आपने काम कब छोड़ा है, उस डेट को डालकर ही आप अपना अपना pf का जो पूरा पैसा है उसको निकाल पाते हो 19 नंबर फॉर्म भर के, और पेंशन का जो पैसा निकलता है वो टेन सी फॉर्म भर के आप निकाल पाते हो। तो दोस्तों ये मार्क ऑफ exit लिखा हुआ है, इस ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करके हम जो ऑप्शन होता है, याद रखना आप जब दो मंथ हो जाता है कंपनी छोड़ के, दो मंथ आपको पूरा कंप्लीट हो जाता है कंपनी छोड़ने के बाद, तब जाके आप मार्क ऑफ exit डाल सकते हो। लेकिन जब तक आपका ऑप्शन खुलेगा तभी आप डालोगे, ऐसा नहीं है ऑप्शन खुला नहीं है और आप डाल दोगे, ऑप्शन ऑटोमेटिकली उसका खुलता है। मैं आपको दिखाता हूँ वह सब कुछ इस पर क्लिक करके मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि कैसे आप मार्क ऑफ exit date डालते हो, ठीक है। इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, आप यहाँ देख लीजिए मार्क ऑफ exit डालते के लिए आपको जो ऑप्शन खुलता है ये वाला खुल जाता है। यहाँ लिखा हुआ है ना manage mark of exit date. अब यहाँ पर लिखा होता है एम्प्लॉयमेंट और यहाँ पर लिखा होता है सेलेक्ट एम्प्लॉयमेंट। तो यहाँ सेलेक्ट के अंदर आपको यहाँ पर एक छोटा सा तीर तीर का निशान दिखेगा डाउन में, तो इस पर आपको क्लिक करना होता है मार्क ऑफ exit डालने के लिए, ठीक है। तो चलिए मैं इस ऑप्शन पर क्लिक करके देखता हूँ कि हमारी मार्क ऑफ exit date खुली है या नहीं खुली है। ऑप्शन खुल चुका है हमारा और इसको मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर आपको मेंबर आईडी आपकी नजर आती है, एस्टेब्लिशमेंट का नेम आपको यहाँ नजर आता है और एम्प्लॉय का जो लास्ट का जो कंट्रीब्यूशन होता है वह आपको यहाँ नजर आता है कि कंपनी आप उसने बंदे ने कब छोड़ी और लास्ट कंट्रीब्यूशन उसका कब आप उसको मिला है, ठीक है। यहाँ से आपको उसका आता है डेट ऑफ बर्थ शो करता है, यहाँ से डेट ऑफ ज्वाइनिंग शो करता है और डेट ऑफ ईपीएस का ज्वाइनिंग का शो करता है। अब डा-, डालना क्या है हमको, exit. exit का मतलब हम कंपनी को कब बाहर कंपनी से हम निकले हैं, ठीक है। तो उसके लिए आपको नीचे की तरफ जो ऑप्शन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ।
अब यहाँ पर देता है दोस्तों, आपको मैं दिखा देता हूँ, select date of exit EPF की डालनी है हमको, ठीक है। फिर री का मतलब एक बार दोबारा उसको यहाँ पर डालना है epf का, ठीक है। फिर उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर रीजन, जो exit date आपने कंपनी छोड़ी है उसका रीजन क्या है, तो रीजन को यहाँ से सेलेक्ट करना होता है कि आपने शॉर्ट सर्विस से छोड़ी है या फिर आपने कंपनी में रिटायर्ड हो गए हो, ठीक है। तो ऑप्शन होते हैं उसके अलग अलग, ठीक है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन को सेलेक्ट करना होता है। नीचे की तरफ आपको एक चौकोर का ऑप्शन दिखता है, इस पर आपको क्लिक करना होता है। पहले तो मैं आपको ये समझा रहा हूँ, फिर लाइव भर के आपको एकदम दिखाऊंगा। फिर यहाँ पर चौकोर पर जब आप क्लिक करके आ जाते हो ना, तो यहाँ पर आपको एक ओटीपी भेजना होता है। एंटर आधार बेस्ड ओटीपी आता है। रिक्वेस्ट ओटीपी पे यहाँ पर आपको ब्लू कलर, सॉरी यहाँ पर येलो कलर की जो लाइन से दिख रही है, इस पर क्लिक करना होता है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक थंब का सा निशान जो आपको दिख रहा है ना, इस पर आपको क्लिक करना होता है। फिर आपको एक नीचे की तरफ सबमिट का ऑप्शन नजर आता है, एंटर ओटीपी डालने का ऑप्शन खुलेगा, उसके बाद आपको सबमिट का ऑप्शन दबाना होता है। तो चलिए मैं एकदम लाइव भर के आपको दिखा देता हूँ exit date kaise dalte hain. याद रखें, exit date डालने से पहले आपको कंफर्म कर लेना है कि हमारी मार्क ऑफ exit date यही है कि आपने कंपनी कब छोड़ी है। याद रखना है इस बात को, गलत डाल देते हो तो आपका pf का पैसा फंस सकता है, याद रखना है इस बात को मेरी को, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से मेरा डाल देता हूँ और फिर री में डाल देता हूँ, री का मतलब दोबारा डालता हूँ। अब देखो दोस्तों, मैंने जैसे इस पर क्लिक किया है ना, तो यहाँ पर ये बोलना है कि लास्ट कंट्रीब्यूशन की डेट को आप डाल सकते हो। तो मार्च का ऑप्शन यहाँ पर हमको शो कर रहा है, तो मार्च का हम क्या लेंगे, यहाँ से 31 तारीख को ले लेंगे, क्योंकि पूरा मंथ ही टोटल में लगता है, ठीक है। ज़्यादातर जो exit date लगता है वो लास्ट मंथ में ही लगता है, लास्ट का मतलब मतलब लास्ट के मंथ की तारीख, ठीक है, याद रखना। तो मैं इस तारीख को ले लूँगा, इसमें मैं सेलेक्ट कर लूँगा। जब दोस्तों ये आपकी सेलेक्ट हो जाएगी तो आपको कुछ इस प्रकार से नजर आएगी, आप यहाँ देख भी सकते हो, ठीक है। अब आपको दिख रहा होगा नीचे की तरफ मैं आपको री में इसको डाल के दिखा देता हूँ। दोस्तों री में भी जब आप जाओगे तो सेम ऑप्शन आपको खुलेगा, वही मार्च का, और यहाँ से 31 को मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो हमारी जो मार्क ऑफ exit date है वह ग्रीन कलर में ऐसा लिखा गया लाइन में, और यहाँ पर वो एक ब्लैंक नंबर में आती है, ठीक है। और यहाँ पर आपको यहाँ पर दिखाएगा जो शो हमारा कर रहा है कि हमने इस तारीख को काम हमारा छोड़ा है, ठीक है। अब यहाँ से चलिए दोस्तों सेलेक्ट रीजन ले लेते हैं, इस ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखो दोस्तों आपका जो रीजन है इस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको सेलेक्ट करना होता है। तो चलिए मैं इस ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो जो हमारा सर्विस है वह एक शॉर्ट सर्विस है। हमने शॉर्ट फॉर्म में हमारा काम किया था, मतलब कुछ मंथ हमने या कुछ साल हमने काम किया था, साल भर, डेढ़ साल, दो साल, उसके बाद ही हम कंपनी छोड़ रहे हैं। तो शॉर्ट सर्विस का अंदर ऑप्शन ये हमारा सेलेक्ट करना होता है, ये वाला सेलेक्ट हम यहाँ से कर लेंगे। आपका जो हो वही आप सेलेक्ट करना, ठीक है। आप ये मत सोचना कि मैंने ये किया है तो आप भी ये करो। अगर आप कंपनी एक साल, दो साल, तीन साल में छोड़ देते हो तो आपको कुछ इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे मैं बता रहा हूँ आपको थोड़ा ध्यान देना है मेरी बात पर, ठीक है। तो ये मैं सेलेक्ट यहाँ से कर लेता हूँ। चौकोर पर मैंने क्लिक कर दिया है। उसके बाद में रिक्वेस्ट ओटीपी हम मंगा लेते हैं।
यहाँ पर दोस्तों ये बोल रहा है कि आप अपना जो ओटीपी है वो मंगाने के लिए तैयार हो, तो अलर्ट का मैसेज आ रहा है, तो येस पे हम क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों जो ओटीपी है वो भेज दिया गया है। ओटीपी डालने का ऑप्शन आपको यहाँ पर एक नया नज़र आ गया होगा। अब यहाँ पर एंटर ओटीपी हम कर देंगे। यहाँ पर आप देखो ये टाइमिंग के अनुसार ओटीपी चलता है, ठीक है। फिर दोबारा आप इसको भेज सकते हो अगर आपको रिसेंट भी मंगाना है, ठीक है। अब ओटीपी सक्सेसफुली पहुँच चुका है इस मोबाइल नंबर पर। रिक्वेस्ट ओटीपी पर दाब कर आप दोबारा मंगा सकते हो, ठीक है। तो एंटर ओटीपी करने के बाद हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो चलिए हम ओटीपी हमारा डालते हैं। अब देखो दोस्तों मैंने ओटीपी हमारा यहाँ पर डाल दिया है। अगर ओटीपी आपका काम ना करे और किसी प्रकार कोई दिक्कत है तो रिक्वेस्ट ओटीपी पर आप दोबारा डालकर दोबारा इस पर क्लिक कर देना और दोबारा ओटीपी आ जाएगा, फिर उसको डाल लेना, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर अब क्लिक कर दिया हूँ। अब यहाँ चौकोर पर ये जो दिख रहा है ना थमका सा, इस पर मैं क्लिक करूँगा। अब उस पर क्लिक करते ही दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो ये चौकर पर जैसे मैंने क्लिक किया ना, ये अपना जो ओटीपी हमने अभी डाला था ना, ये ग्रीन कलर का हो गया है ये लाइन, ठीक है। अब नीचे की तरफ एक ऑप्शन आपको नया नज़र आ जाएगा। मैंने आपको बोला था ना सबमिट का ऑप्शन नजर आएगा, तो ये सबमिट का ऑप्शन आपको नजर आ रहा होगा, ब्लू कलर में ये खुल चुका है, ठीक है। पहले नजर नहीं आ रहा था, ओटीपी डालने के बाद में नजर आया। अब इस ऑप्शन पर मैं क्लिक कर दूंगा तो हमारी जो exit date है वो कंफर्म हो जाएगी, सिलेक्ट हो जाएगी। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पर बोला जा रहा है, अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि you are sure date of exit को अपडेट करने के लिए आप तैयार हो, तो यहाँ पर बोला जा रहा है तो हम हाँ तैयार हैं अपडेट। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो date of exit update का सक्सेसफुली का मैसेज आ गया है। इस ओके पर मैं यहाँ से क्लिक कर दूंगा तो हमारी date of exit select हो जाएगी और आपको यह समझ में आ रहा होगा। इस प्रकार से आप भी अपना date of exit को सेलेक्ट कर सकते हो। तो चलिए मैं इस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। अब दोस्तों उसी ऑप्शन पर आपको ये रीडायरेक्ट कर देगा। अब नीचे की तरफ से मैं आपको इसको दिखाता हूँ। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो जो हमारी कंपनी है उसकी exit date लग चुकी है। Date of exit sending history के अंदर आप चलोगे तो यहाँ से आपको नजर आएगा जो भी आपकी epf की exit date है वह लग चुकी है। मैं आपको दिखा देता हूँ epf की, ठीक है, और epf की ये date of exit ये देखो, ठीक है ना, ये ईपीएस की है और ये epf की है, ठीक है। ये दो प्रकार की होती है, एक तो आपके pf के अंदर लगती है और एक आपके पेंशन का जो पैसा होता है उसमें लगती है, ठीक है। और यहाँ से जो रीजन है वह सेलेक्ट हो ही चुका है शॉर्ट सर्विस का, ठीक है। तो इस प्रकार से आपकी जो date of exit है वह क्लियरली लग चुकी है। तो इस प्रकार से आप भी अपना date of exit डाल सकते हो। अब दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो मैंने थोड़ा सा इसको साइड की तरफ स्क्रॉल किया है और उसके बाद में अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ देखो आप, मैं आपको दिखा देता हूँ। इस ऑप्शन से लेकर इस ऑप्शन तक आप पढ़ोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है शॉर्ट सर्विस के माध्यम से आपने कंपनी छोड़ी है, ठीक है, रीजन ले लिया है और लास्ट कंट्रीब्यूशन आपका इस तारीख को मिला है, इस मंथ में मिला है। और अपडेट की जो ऑन आप देखोगे जब भी आपने अपडेट की तारीख डाली है वह आपको प्रेजेंट में नजर आएगी और यहाँ पर नजर आ रही है 16 जून 2024 का यहाँ पर रिकॉर्ड दिखा रहा है। टाइमिंग के अनुसार वह सब कुछ आता है। तो इस प्रकार से मैंने जो आपको प्रोसेस बताया पूरा बताया है। exit date डालने का प्रोसेस है जो आप कंप्लीटली सीख गए होंगे, आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। अब आप अपना pf का पैसा 19 नंबर फॉर्म भर के और टेन सी फॉर्म भर के आप अपना pf का पैसा आराम से निकाल सकते हो। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना exit date डाल सकते हो।
तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पूरी जानकारी दी है कि exit date kaise dalte हैं, मार्क ऑफ exit date kaise dalte हैं, उसके बाद ही आप अपना pf का पैसा निकाल पाते हो। दो मंथ के बाद ही आपको यह डालना पड़ता है। तो दोस्तों आशा करता हूं ये वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।